अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं chikengravy और chikenchilli, जो कि बिल्कुल इजी और झटपट 15 से 20 मिनट के अंदर में बन जाएगा। और chikenchilli के साथ खाने वाले हैं हम नूडल्स और chikengravy के साथ खाने वाले हैं पुलाव। तो अगर आपको पुलाव का रेसिपी चाहिए तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए हम करेंगे बनाना स्टार्ट chikengravy. तो बिल्कुल झटपट और इजी सा और कम से कम वक्त में हम किस तरह से बना लेंगे वो सब हम आपको टिप्स बता देंगे। और कितना जो चीज़ नहीं है मेरे पास उसको कैसे एडजस्ट करेंगे वो भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए झटपट से शुरू करते हैं। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल Ruhi All Rounder को आप लोग फटाफट से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो बहुत ही ये यूनिक ये वीडियो है, तो आप लोग देखिए ज़रूर। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले बनाएंगे chikenchilli. उसके लिए हम इसमें डाल दिए हैं, ले लिए हैं chiken हम 300 ग्राम। और इसके लिए हम ले लिए हैं ये कॉर्नफ्लोर, ये चम्मच से 4 चम्मच, आप 8 चम्मच भी ले सकते हैं। तो हम 4 चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिए हैं। और ये जीरा, भुना हुआ जीरा को कूट लिए हैं, लाल मिर्च 1 चम्मच और 2 चुटकी ये खाने का फ्रूट कलर और 2 चुटकी नमक। हम इसमें chikenchilli में इस्तेमाल करने वाले हैं सोया सॉस। तो सोया सॉस में नमक होता है, इसलिए हम नमक का कम इस्तेमाल करते हैं। सो चलिए हम अब बनाना स्टार्ट करते हैं। ये chiken को हम अच्छे से कट कर लिए हैं, धो के हम रख लिए हैं। अब हम इसे ग्रेवी के साथ तैयार करते हैं। सो इसमें डाल देंगे हम 1 चम्मच भर के अदरक लहसुन हरी मिर्च के साथ पेस्ट, और इसमें जो हम मेरे ये मसाला है ये सब डाल देंगे। ये कॉर्नफ्लोर हम बहुत कम इसमें लगाए हैं, आपको अगर ज़्यादा पसंद हो, ज़्यादा कोटिंग पसंद हो तो आप ज़्यादा कॉर्नफ्लोर डालिए, 8 चम्मच भी डाल सकते हैं और उसमें 4 चम्मच मैदा का भी डाल सकते हैं। तो हम 4 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालें और 2 चम्मच मैदा। इसमें हम दे दिए हैं आधा चम्मच विनेगर। अब ये हम डालेंगे 1.5 चम्मच सोया सॉस, जो कि हम बताए हैं सोया सॉस में नमक होता है, इसलिए हम नमक का बहुत कम इस्तेमाल किए हैं। तो अब हम इसे झटपट सा हाथों की मदद से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे हम 2 चम्मच मैदा, जो भर के हम 2 चम्मच डालेंगे। आपको अगर ज़्यादा कोटिंग वाला पसंद हो तो आप 4 चम्मच मैदा और 8 चम्मच कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कीजिए। हम बाज़ार से ऐसा ही कोटिंग वाला ही खाते हैं लाके, तो मुझे पसंद नहीं, मुंह में खाली मैदा और कॉर्नफ्लोर ही आता है, chiken का स्वाद समझ में ही नहीं आता। इसलिए हम कम से कम इसमें मसाले का इस्तेमाल किए हैं, कॉर्नफ्लोर और मैदा का बहुत कम इस्तेमाल किए हैं। ये 300 ग्राम chiken में इतना हमको बहुत ज़्यादा हो गया। तो अब हम इसे रख देंगे वेट पे। अब हम बनाएंगे chikengravy. तो ये chikengravy के लिए हम ले लिए हैं 700 ग्राम chiken. इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसमें हम हरी मिर्ची के साथ पीस लिए थे। अदरक लहसुन को हम स्टॉक में पीस के रखते हैं।
हरी मिर्ची के साथ में। तो इसमें लगभग जैसा दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है तो मान लीजिए इसमें दो चम्मच हरी मिर्ची का भी पेस्ट ज़रूर होगा। तो अब हम इसमें डालेंगे जो पिसा हुआ तला हुआ प्याज है, ये हम डाल दिए हैं पीस के तला हुआ प्याज को। और गरम मसाला, खड़ा गरम मसाला कुछ डालें, इसमें है जावित्री, लौंग, दो चार इलायची और दो चार लौंग, स्याह जीरा और कुछ इलायची का दालचीनी का टुकड़ा। अब इसमें हम डाल दिए हैं हरा धनिया कटा हुआ और कसूरी मेथी, उसे घिस के सौ ग्राम के आसपास दही डाल दिए और एक चम्मच के आसपास नींबू निचोड़ दिए। इसमें जो भी बीज गिरा है उसे हम निकाल देंगे। ये टमाटर का पेस्ट हम बना लिए हैं, दो से तीन टमाटर आप ले लीजिए। हम तीन टमाटर मीडियम साइज़ का हम ले लिए थे और उसमें काजू और बादाम चार पाँच डाल के पीस के हम इसमें डाल दिए। इसमें हम दे दिए लाल मिर्च का पाउडर तीन से चार चम्मच, आप अपने तीखा अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिएगा। तो हम इसमें अब डाल दिए हैं नमक, जो कि भर भर के हम दो चम्मच और आधा चम्मच डाल दिए। प्याज जो तले थे उसका तेल जो बचा हुआ था ये सारा तेल हम इसमें डाल दिए और इसे अच्छे से हाथों की मदद से हम मिक्स करके इसे हम छोड़ देंगे दस मिनट के लिए वेट पे। अगर आपके पास टाइम है तो आप एक घंटा भी छोड़ सकते हैं। हम इसे दस मिनट के वेट पे छोड़ देंगे ढक के। तो मेरा ये पूरा पूरी तरह से तैयार है। और जो हम Chiken chilli का ये मसाला मिक्स करके जो हम रखे हैं ना, अब हम इसे कर लेंगे फ्राई। तेल गरम हो चुका है, एकदम लो फ्लेम पे हम तेल को गरम किए हैं। और देख सकते हैं आप, हम इसमें Chiken एक एक करके डालते जा रहे हैं और ये फटाफट से Chiken हो रहा है फ्राई। हम Chiken को ज़्यादा कोटी वाला नहीं बनाए हैं। एक बार हम ये Chiken को निकाल लेंगे अल्टी पल्टी करके, लगभग दो से तीन मिनट तक हम फ्राई करेंगे Chiken को। और जो Chiken मेरा तीन सौ ग्राम है, ये हम दो बार करके इस पैन में फ्राई कर रहे हैं। ये जो हम फ्राई करेंगे वो हम एक प्लेट में निकालेंगे और दूसरी बार जो हम फ्राई करेंगे वो हम दूसरी प्लेट में निकालेंगे। तो इससे हमको टाइम का बचत हो जाएगा और किस तरह से मेरा टाइम का बचत होता है वो भी हम आपको बता देते हैं। तो इस तरह से हम कर लिए हैं। अब दूसरी भी जो भी मेरे पास Chiken था उसे भी हम फ्राई कर लिए हैं इसी तरह से दो मिनट के अल्टी पल्टी पे। तो अब हम क्या हम बताना चाह रहे थे आपको, ये हम एक बार फ्राई किए और दो प्लेट में रखने का मतलब क्या है, क्योंकि ये हम Chiken chilli बना रहे हैं और Chiken मेरे मुंह में एकदम क्रिस्पी सा आए, इसलिए हम Chiken को डबल फ्राई करेंगे। तो ये मेरा दूसरा वाला भी फ्राई हो चुका है, इसे हम निकाल लेंगे। और जो हम पहले निकाले थे और प्लेट में हम बोले निकालेंगे अलग-अलग प्लेट में, तो अब हम पहला प्लेट का फिर से हम फ्राई करेंगे। तो इस तरह से मेरा बचता है टाइम। ये है मेरा पहला प्लेट, तो हम इसे पहले दूसरी बार में फ्राई करेंगे। तो अब हम फिर से इसे दो से तीन मिनट तक के लिए फ्राई कर लेंगे।
तो एकदम बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे ही मुझे फ्राई करना है, ज़्यादा गैस का फ्लेम को फुल नहीं रखना। बिल्कुल ईज़िली इस तरह से फ्राई हो गया है मेरा, देख सकते हैं आप इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो अब हम दूसरे प्लेट वाला भी हम फ्राई कर लेंगे। तो इसी तरह से मेरा वक्त का बचत हो जाता है, हम इतना सारा काम कर पाते हैं। सो देखिए अब हम दूसरी वाला भी जो दूसरा प्लेट में रखे हैं इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो गाइस आप लोग माइंड मत कीजिएगा, जो एक ही एक बात को हम दो दो बार क्यों बोलते हैं, हम बोलते हैं इसलिए ताकि आप लोग वीडियो के साथ जो नहीं समझे हैं उसे डबल समझ सके, आप लोग से कुछ स्किप ना हो, इसलिए हम ऐसा बोलते हैं। सो आप लोग इस पर गौर कीजिएगा ज़रा। सो देखिए हम जो पेन में तेल था वो पेन का तेल को हम पूरा निकाल लिए, थोड़ा सा तेल दो चम्मच के आसपास डाल दिए। इसमें कटा हुआ लहसुन, करी पत्ता दो से चार डाल दिए और इस तरह से प्याज हम करके डालें। बोलते हैं ना प्याज को जितना छीलते हैं उतना छीला जाता है, तो उसी तरह से हम आज किए हैं। प्याज को एक प्याज को चार टुकड़ा में करके हम एक एक प्याज छीलते गए और छिलाता गया प्याज इस तरह से। तो अब हम प्याज को थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद हम इसमें दो चम्मच टमाटर का सॉस, दो चम्मच चिली सॉस हम डाल दिए हैं। आपको पसंद है तो आप चार से पाँच चम्मच भी आप टमाटर का सॉस डाल सकते हैं। तो फ़िलहाल मेरा इतना सारा इसमें डाल के हम अब chiken डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हो गया है मेरा ये chiken chilli तैयार, बिल्कुल झटपट सा। आपको ज़्यादा टमाटर सॉस, चिली सॉस तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा डालिएगा। मेरा ये जो चिली सॉस है वो ज़्यादा तीखा भी नहीं था, तो बहुत ही मेरे हिसाब से ये टेस्टी बना। और आप एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको ज़्यादा मसाला ज़्यादा कोटिंग पसंद ना हो तो आप इस तरह से बना सकते हैं। तो हम तो ऐसा बना लिए और ये बहुत ही खुशबू इसका अच्छा आ रहा है, बहुत ही लाजवाब बना। सो देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कोटिंग है, ज़्यादा मसाला भी नहीं है और ज़्यादा मतलब जितना भी हम ये chiken खाएंगे उतनी बार मुँह में chiken ही आएगा, मसाला नहीं आएगा। अब हम जब तक इसको हम परोसेंगे तो हम बना लेंगे नूडल्स। Chiken chilli हम खाने वाले हैं नूडल्स के साथ, आपकी मर्ज़ी, आप जिसके साथ खाना चाहे खा सकते हैं, खाली भी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो नूडल्स बनाने के लिए हम इसमें डाल दिए हैं दो चम्मच तेल और इसे हम थोड़ा सा उबलने देंगे। उसके बाद उसमें नूडल्स डाल देंगे ताकि मेरा नूडल्स उबल जाए। नूडल्स उबा नूडल्स में हम कुछ डालेंगे नहीं, बाकी का नूडल्स में जो नॉर्मल सा बाज़ार में आता है पाँच रुपये का, सात रुपये का पैकेट, वही हम तीन पीस लिए हैं और इसी को हम खाने वाले हैं आज। तो इसमें हम कोई मसाला, टमाटर कुछ भी हम इसमें नहीं डाले हैं।
सिर्फ जो मैगी मसाला में आता है मसाला वही हम डाल दिए। और ये उबाल आने के बाद ये मेरा हो गया था नूडल्स तैयार। तो हम इसे निकाल लिए। पानी देखिए इतना सारा बच गया, तो ये पानी हम वेस्ट नहीं करेंगे, ये पानी बहुत फ़ायदा करेगा। ठंडी का टाइम है, गर्मा गर्म पानी मेरी बेटी सूप बना के पी लेगी। और वो ले भी गई, देखिए आ गई, वो लेकर के चली गई पानी पीने के लिए। तो खैर मेरा कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होता है, मेरे बच्चे लोग सब चीज़ का एंजॉय लेते हैं, कोई चीज़ को खाली नहीं जाने देते और हम भी कोई चीज़ को जहाँ तक कोशिश होता है वहाँ तक बचा लेते हैं। तो देखिए अब हम ये मेरा सब हो गया तैयार। दस मिनट ये जो वेट पे था मेरा chiken grave, इसे हम रख दिए हैं गैस पे। और देखिए पाँच मिनट के अंदर में इस तरह का उबाल आना स्टार्ट हो गया है और किस तरह से ये chiken grave बन के तैयार है, ये हो गया है। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा और फ्राई कर सकते हैं, लेकिन अभी ये पूरी तरह से तैयार है। खुशबू भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो ये बन के तैयार है। हम इसमें डालेंगे पानी लगभग तीन सौ ग्राम, क्योंकि हम खाने वाले हैं chiken grave को पुलाव के साथ में। तो हम उसमें तो पानी चाहिए ही, थोड़ा सा सालन चाहिए, मेरे बच्चे लोग को शोरबा चाहिए, तो इसलिए हम शोरबादार बना दिए हैं सालन। हम इसमें सालन के लिए पानी डाल दिए हैं। अब ये उबाल आ जाएगा, इसको हम थोड़ा सा हरा धनिया से सजा देंगे, हरी मिर्ची से सजा देंगे। तो मेरे पास फ्राई प्याज था, वो भी हम इस पे डाल दिए हैं, हरी मिर्ची हरा धनिया डाल के। अब इसे पाँच मिनट थोड़ा सा ये रखने देंगे दम पे। उसके बाद हम ये जो देखिए पुलाव हम पहले ही बना लिए थे, पुलाव को हम सर्व कर ले कर रहे हैं। मेरी बेटी बोले मम्मी जल्दी से दे मुझे, मुझे खाना है, मुझे रहा नहीं जा रहा। वो थोड़ा सा <laughs> ये सब चटोरी ज़्यादा है ये सब खाने में, तो इसलिए हम उसके लिए फटाफट से एक प्याला में निकाल के दे दिए हैं। और आपको अच्छा लगा हो तो आप भी फटाफट से बनाइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए। ये वीडियो जो पसंद आया है ना, लाइक कीजिए, इग्नोर नहीं कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। हम जानते हैं वीडियो आप लोग देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते। एक लाइक कर दीजिए, एक लाइक से मेरा कुछ नहीं हो फ़ायदा होने वाला है, बहुत अच्छा लगता है, बस एक बॉन्डिंग सा बना रहता है, अच्छा लगता है। कमेंट कीजिए पसंद आया हो तो, और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर से हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय।